आज मुझे एडी गिराफतार करने आया है और बर हमसे पुष्टाज करने के बाद समय बिताने के बाद सवेओं धंग से मुझे गिराफतार करने का उन्हों लोगों ने हैसला सुनाया और किस विषय पर? ऐसे विषय पर जो चीजें मुझसे जुड़ी ही नहीं है मुझे पर साड़े आठ एकड़ जमीन का मालिक होने का इनका दावा है और भुयारी जमीन किया जो जमीन कभी बिक्ती ही नहीं और कहीं सबूत नहीं मिला दिल्ली में भी इन लोगों ने छावे मार कर हमारी जो छवी खराब करने की कोशिस की और आज अन्तोगत्वा ये सुन सब्सक्राइब तरीके से आए समय काते और उनको पता है कि सामके बगत कोट के चरी बंद हो जाता है और उन्लों ने अपने योजना के नुसाथ मुझे अरेस्ट करने का नेर्ड़े में सुनाया मैं कोट के निर्णय पर बिल्कुल सर्मान्य के साथ उसका सम्मान करता हूँ अभी मैं कोर्ट में जा रहा हूं लेकिन मुझे नहीं लगता है कि मुझे इतना वक्त मिलेगा क्योंकि आप तो पता है कि विवस्थाएं देश के अंदर किस तरीके से चलती है आज एक लोगप्रिय सरकार एक आदिवासी अपने ताकत के बल पर जीत कर सरकार बना कर राकी ज पड़नी पड़ेंगी ऐसे सामंती विचारों के साथ और ऐसे तंत्रों के साथ जो निर्दोस लोगों को गरीव निरीख आदिवासी दलीद पिचड़ों के उपर जो अत्यचार करते हैं उनको मजबूत भी करेंगे और उनके लिए संगस भी करेंगे आज मुझे संभाता ये लोग अपने कब्जे में ले लेंगे मुझे उसका चिंता नहीं सीवू सुरें का मैं बेटा हूँ संगर्स हमारे खून में है और संगर्स करेंगे लड़ेंगे जीतेंगे और जिस मनसुबिक के साथ आज मुझे अरेस्ट करने का इन लोग ने नहीं लिया है और आपको हम बता दें बड़ा अश्यर की बात है अभी मैंने जमीन को लेकर उन्होंने मुझे पर आरोप लगाए और मुझे अरेस्ट कर रहे हैं जहां पर दूर दूर तक मेरा कोई भी नाम कहीं से नहीं बलकि जो लोग जाली कागच बनाकर और जिनके फर्जी सिकायत के अधार पर मुझे आज गिरफ्तार करने का एक सर्यंत्र रजकर ये काम्याब हो रहे हैं अब मुझे पुरा विश्वास है आज ने कर सत्य की विजय होगी साथियो समय में बहुत कम समय में ये मैं वीडियो बना रहा हूँ एक जो अभी हाल में राजनितिक सर्यंत का सिकार विहार हुआ है अब ये दुसरे राजनितिक सर्यंत का सिकार जार्खन को बनाना चाहते हैं लेकिन आप अस्वस्त रहे हिमन स्वरेन जार्खन के हर एक वेक्ति के दिल में है हर एक नौजवानों के दिल में हर एक बजुरुगों के दिल में हर एक बच्चों के दिल में रहेगा और जिस तरीके से बुड़े बुजुरु के सेवा करते हुए, नोजवानों को रोज़ार देते हुए, अपने महिला सस्तिकरण को लेकर हमने काम किया, रोज़ार सिर्जन को लेकर काम किया, वो एक लंबा इतिहास लिखेगा, एक लंबा लकीर के रुपने मैं से आज इचली तभी करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत जाला दिन तक चलेगा नहीं, लेकिन जब हम अगली लडाई के लिए तैयार होके आएंगे, तो इस मद्बूती के साथ आएंगे, कि दुबारा इस तरीकी के सड़यन करने वाले, आगे से इस तरीकी के कदम उठ पाने से भी हजारों बार इनकों सोचना पड़े, धन्यवाद साथियों, जोहार, और कल सुबह अगबार के माद्यम से, टीवी चैनलों के माद्यम से संभावता, आप सब लोगों को इस बात की खवर होगी, कि आज थे मंसरें गिरफतार हो गया, और हमारे जो विरोधी लो काफी समय दंसील है, और कर्मत है, और हम अपनी इमानदारी के साथ अपनी लडाई को जारी रखे हुए, और मैं उमीद करता हूँ कि हमारी इस लडाई में आपका भी पुरा सहयो मुझे प्राप्त होगा, धन्यवाद जोहार.